नमस्कार अमीजिंग रेसिपीज चानल में आपका बहुत स्वागत है आज हम आलू पोस्तो बनाएंगे यह एक बेंगॉली डेलिकसी है और यह एक वेजिटेरियन डिश है आलू और पोस्तो का सबजी है और इसको यह चावा साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है इसके लिए तो सबसे पहले कढ़ाई को गरम कर दिया है और अश्रसो का टेल डाल दिया है सरसो का टेल जैसे गरम हो जाए हम उसमें पांच फोडन डालेंगे यह देखिए पांच फोडन में हमने लिया है सौंप, जीरा, कलॉनजी, सर्सो, मेथी और लाल मिर्चे आप जितना मिर पांच फोडन डालने के बार हमने इसको थोड़ा सा चला लिया है और थोड़ा सा हम इसको हल्का फ्राई कर लेंगे जैसे मसाले फ्राई हो जाए हम इसमें आलू डाल देंगे अब इन आलू को डाल के हम लोग इसको अच्छे से प्राई करेंगे पोस्तो को ब्लेंडर में ले लिया है पोस्तो को हम हिंदी में खस खस बोलते हैं कष़ब ऊसमीन नमक ब्राइब देगे और रखाए लेगे के लिए अब इसमीन पानी देखे थोड़ा सा और नमप डालेंगे अब इसमें हल्दी नमक दाल देगे अच्छे से कर लेंगे और कुखोने के लिए रग देंगे जब तक पक नहीं जाता हम इसको चलाते लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बार हम पुखोने लेंगे अच्छे से मिक्स कर दिया है अब हम इसको ढख कर पका लेंगे अब हम इसमें पूस्तो का पीस डाल देंगे और इसके बार हम इसे चिससे अच्छे से मिक्स करने के बार हम इसको ढख कर पका लेंगे हम इसको तक तक ढख कर पकाना है जब तक कि आलू गल ना जाए अब हम इसे ढख कर पांचे साथ मिलेट तक पकाएंगे यह देखिए आलू गल जाएगा तक आपको इसको पकाना है अब हम इसे ढख कर पांचे साथ मिलेट तक पकाएंगे यह देखिए आलू पोस्त को बन गया है यह बहुत ही टेस्टी लगेगा चावल के साथ बहुत टेस्टी लगता है अगर आप चाहें तो इस स्टेज में आप थोड़ा सा उपर से सरसो का तेल और डाल सकते हैं उससे टेस्ट और भी बढ़ जाता है ऐसी और भी रेसिपी इस देखने के लिए आप मेरी चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल नोटिफिकेशन को ओन कर दीजिए ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी अप्लोड करूं आप उसे तुरंत देख सकें धन्यवाद थैंक्स फॉर व